Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA. So आज सोचा थोड़ा रूबरू बैठ करके पढ़ाई करें। सो गाइज अप्रोचेज हम कर रहे थे एंड अभी कुछ अप्रोचेज बाकी हैं, जैसे human relation approach, Gandhian approach, पर थोड़ा सा डेविएट करेंगे। अप्रोचेज आ जाएंगी जो बची हैं, गांधीयन बची है, ह्यूमन रिलेशन बची है, वो अप्रोचेज आने वाले लेक्चर्स के अंदर आ जाएंगी। आज कुछ अलग टॉपिक करते हैं इस लेक्चर के अंदर and that will be your evolution of industrial relations in India. तो एक बेसिक सा एवोल्यूशन समझने की कोशिश करेंगे कि इंडस्ट्रियल जो रिलेशंस है वो इंडिया के अंदर कैसे इवॉल्व किए हैं। दुनिया के अंदर क्या चल रहा था वो तो हम देख चुके हैं कि कैसे डिफरेंट डिसिप्लिन्स से आपका Industrial Relations निकला। तो इंडिया के अंदर एवोल्यूशन कैसे चला, क्या इंडिया के अंदर भी Industrial Relations का जो कंसेप्ट है वो पिछले 200-300 सालों के अंदर ही आया है? ब्रिटिशर्स तो यही क्लेम करते थे कि Industrial Relations जो है वो कहीं ना कहीं इंडिया को ब्रिटिशर्स ने ही सिखाया, नहीं तो इंडिया में तो Industrial Relations जैसा कुछ था नहीं। तो एवोल्यूशन को समझेंगे Industrial Relations के इंडिया में। एंड लेक्चर स्टार्ट करने से पहले ये एमसीक्यू Courses हैं बेटा, अगर आप EPFO, apfc के लिए प्रिपेयर कर रहे हो या GAP Industrial Relations अगर आपके किसी भी एग्जाम के अंदर सिलेबस में है, Social Security, तो ये Courses हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाकर के एक्सप्लोर कर सकते हैं। इनका फ्री टेस्ट भी अवेलेबल है वेबसाइट के ऊपर, वो भी आप जाकर के एक बार एक्सप्लोर जरूर कीजिएगा। तो Industrial Relations के ऊपर आ जाते हैं। Industrial Relations in India की अगर हम बात करते हैं तो स्टार्ट करेंगे बिल्कुल एंशिएंट टाइम्स से, क्योंकि Industrial Relations जो है इंडिया के अंदर ऐसा नहीं है कि 100, 200 साल, 300 साल पहले आया। हमारे अगर आप एंशिएंट स्क्रिप्चर्स को देखोगे या जो एंशिएंट लॉज लिखे गए थे कंट्री के अंदर, उसको अगर आप देखोगे तो उसमें प्रॉपर आपको मिलेगा Industrial Relations का कंसेप्ट। उसके अंदर आपको पॉइंट मिलेगा कि क्यों कैपिटल और लेबर के बीच में पीसफुल रिलेशंस मेंटेन करके, करके रखना इंपॉर्टेंट है इंडस्ट्रियल, अगर इंडस्ट्री को ग्रो करना है, ठीक है। एंड क्राफ्ट्समैन एंड वर्कर्स अगर आप देखोगे, ट्रेड यूनियन का कंसेप्ट, जो मॉडर्न डे ट्रेड यूनियन का कंसेप्ट है वो हमारे यहाँ पर कितने पहले से है। हमारे यहाँ पर गिल्ड्स हुआ करते थे, श्रेणीज जिनको बोलते थे, अगर किसी ने हिस्ट्री पढ़ी है तो, ठीक है। तो क्राफ्ट्समैन और वर्कर्स की जो है यूनाइटेड ग्रुप्स बना करते थे, है ना, तो वो हमारे यहाँ पर बहुत पहले से बनते आ रहे हैं हड़प्पन सिविलाइजेशन के टाइम से, ठीक है जी। उसके बाद अगर आप देखोगे यूनियंस की इंपॉर्टेंस, एक आपका बुक है which is called as Shukla Yajurveda Samhita, इसके अंदर यूटिलिटी की, ट्रेड यूनियंस की यूटिलिटी क्या है वो यहां पर क्लियरली मेंशन्ड है। जैसे ये हाईलाइट करता है that if men are united nothing can deter them, अगर आदमी यूनाइटेड है, एक साथ है, तो अल्टीमेटली उसका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता, ठीक है।
कौटिल्य का अर्थशास्त्र अगर आप देखोगे तो कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अंदर भी आपको क्लियरली पिक्चर मिल जाएगी ट्रेड यूनियंस की, चाहे वो एम्प्लॉइज की है, क्राफ्ट्समैन की है, आर्टिसंस की है। तो कहीं ना कहीं हमारे यहाँ पर ट्रेड यूनियंस का कंसेप्ट एंशिएंट इंडिया के अंदर था। हमारे यहाँ पर प्रॉपर गिल्ड्स बने हुए थे, वेल ऑर्गेनाइज्ड गिल्ड्स थे, इनके खुद के कानून होते थे, इनके खुद के मैनेजमेंट लॉज होते थे। लेकिन मिडीवल पीरियड के अंदर आते आते स्पेसिफिकली अगर मैं बात करूं मुगल्स के टाइम तक, तो मुगल्स में, मुगल्स के टाइम टाइम में ये यूनियंस को इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं दी गई और कहीं ना कहीं ये जो ट्रेड यूनियनिज्म का कंसेप्ट था इंडिया के अंदर वो मिडीवल इंडिया के अंदर थोड़ा कम हो गया, थोड़ा गिर गया, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन ऑफ वर्कर्स एग्जिस्ट नहीं करते थे मुगल रूल के अंदर, और जो लेबर और एम्प्लॉयर का जो रिलेशन था वो कंप्लीटली किसके ऊपर डिपेंडेंट था, मास्टर्स के ऊपर, यानी कि एम्प्लॉयर्स के ऊपर, और फोर्स्ड वर्क भी यहां पर आ जाता था पिक्चर के अंदर, फोर्स्ड वर्क भी लिया जाता था। तो अल्टीमेटली मिडिवल पीरियड के अंदर कहीं ना कहीं Industrial Relations जो है इंडिया में डिक्लाइन हो गए। उसके बाद अगर हम मॉडर्न टाइम्स की बात करें, एंशिएंट और मिडिवल तो हमने बात कर ली, मॉडर्न टाइम्स की अगर हम बात करें तो इंडिया के अंदर तीन फेजेस आते हैं Industrial Relations के, ठीक है। अलग-अलग जो एक्सपर्ट्स हैं अलग-अलग फेजेस में डिवाइड करते हैं, हम ये थ्री फेजेस को समझेंगे, first, second and third phase. First phase जो है बेसिकली ब्रिटिशर्स के आने के बाद से, जो आपका middle of the nineteen century, जब बेसिकली ब्रिटिशर्स पूरे तरीके से इंडिया के अंदर एस्टैब्लिश हो चुके थे, यानी कि आप 1850s का पीरियड लगा करके चलो, ठीक है, तो middle of the nineteen century से लेकर के फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के एंड तक 1919 1920 तक के पीरियड तक बांटा हमने। सेकेंड फेज जो आपका फर्स्ट फेज का एंडिंग पीरियड है, यानी कि 1921 से लेकर के आप लेकर के चलो 1947 आपका इंडिपेंडेंस तक का। और थर्ड फेज आ जाता है आपका post independence era. Post independence era हम यहाँ पर बहुत ज्यादा डिटेल में डिस्कस नहीं करेंगे, वो नेक्स्ट लेक्चर के अंदर आएगा, जिसके अंदर हम कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजंस हैं, फाइव ईयर प्लान्स में कैसे Industrial Relations के ऊपर फोकस रहा, वो सब देखेंगे। तो पहले सबसे फर्स्ट फेज की बात करते हैं। फर्स्ट फेज की अगर हम बात करें तो अंग्रेज आ चुके थे, ब्रिटिश सरकार इंडिया में बन चुकी थी, 1858 के अंदर क्राउन ने भी अथॉरिटी ले ली थी, कंपनी रूल जो है वो खत्म कर दिया गया था, ठीक है। तो ये जो पीरियड था ना, जो फर्स्ट फेज का पीरियड था, या मैं बात करूं 1850 से लेकर के मेनली 1900 का जो पीरियड था, इस पीरियड के अंदर अंग्रेज सरकार का ध्यान किस चीज के ऊपर था मेनली, कि अगर कॉन्ट्रैक्ट ब्रीच होता है, अगर कोई ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट करता है तो उसके लिए पेनल्टीज क्या होंगी। ये भी मेनली देखो, ये जो पीरियड था ना मेनली ये वाले 50 साल, ये वाले 50 साल अंग्रेज सरकार का सिर्फ ये फोकस था कि कैसे जो ब्रिटेन के लोग आकर इंडिया में काम कर रहे हैं, ठीक है, उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट किया जा सके, ठीक है। और ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट या कंडीशंस ऑफ वर्क की भी अगर हम यहां पर बात करें, ये सिर्फ और सिर्फ ब्रिटिशर्स को एडवांटेज प्रोवाइड करने के लिए था, ताकि उनको किसी तरह की प्रॉब्लम या लॉस ना सफर करना पड़े, ठीक है। और जो इंडिजीनियस एम्प्लॉयर्स हैं उनके पास जो कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है उसको खत्म कैसे किया जा सके, ताकि जो ब्रिटेन की इंडस्ट्री यहां पर सेट हो रही है या जो ब्रिटेन में फिनिश्ड गुड्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, देखो ब्रिटेन क्या करता था, यहां से रॉ मटेरियल ले जाता था, वहां पर ब्रिटेन में मशीनें लगा रखी थी, मशीनों से कपड़ा बनता था और वापस हिंदुस्तान में आ जाता था। तो हिंदुस्तान की इंडस्ट्री को कैसे खत्म करना है ताकि लोग हिंदुस्तानी सामान ना खरीद करके ब्रिटेन का सामान खरीदें, ठीक है। तो ये सारे का सारा जो फर्स्ट फेज है, स्पेशली जो पहले पचास साल हैं इस फर्स्ट फेज के, उसमें फोकस सारे का सारा इसी के ऊपर था। नाइनटीन सेंचुरी का जो लेटर हाफ था, यानी कि आप ये देख लो जब कांग्रेस आ गई 1885 के अंदर, इंडियन नेशनल कांग्रेस की फॉर्मेशन हो गई। इंडियन नेशनल कांग्रेस, और जब रिवोल्ट के बाद धीरे धीरे लोग जागरूक होने शुरू हुए तो अल्टीमेटली प्रेशर बनना शुरू हुआ, कुछ लेजिस्लेटिव मेजर्स अडॉप्ट किए गए नाइनटीन सेंचुरी के स्टार्टिंग के अंदर अगर आप देखोगे, एंड नाइनटीन सेंचुरी के एंड के अंदर और ट्वेंटी सेंचुरी की स्टार्टिंग के अंदर, तो ये मेनली कंसीडर किया जाता है कि यहां से मेनली Industrial Relations इंडिया के अंदर अब शुरू होंगे, ठीक है। अब विश्व युद्ध आ गया पहला। जब भी लड़ाई होगी ना तो उससे कहीं ना कहीं लेबर पॉलिसी के ऊपर इंपैक्ट पड़ेगा ही पड़ेगा। एक चीज याद रखना कि जब लड़ाई है, अगर युद्ध चल रहा है, तो उस टाइम पर क्या होगा, रिसोर्सेज की डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। सरकार को चाहिए कि प्रोडक्शन ना रुके, प्रोडक्शन चलती रहनी चाहिए, क्योंकि अगर प्रोडक्शन रुक गई तो जंग के अंदर आपको दिक्कत आ जाएगी एसेंशियल आइटम्स की। तो जब भी युद्ध होगा, चाहे वो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर है चाहे वो सेकेंड वर्ल्ड वॉर है, ठीक है, जब भी युद्ध होगा तो कहीं ना कहीं लेबर पॉलिसी के अंदर हरकत तो आएगी ही आएगी। तो वैसे ही फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के अंदर भी हुआ, आपको नए ट्विस्ट्स देखने को मिलेंगे लेबर पॉलिसी के अंदर, ठीक है। सोशल इकोनॉमिक पॉलिटिकल कंडीशंस क्योंकि ऐसी क्रिएट हो जाती हैं, एक तो लोगों के अंदर नई होप्स आ जाती हैं, ठीक है। अब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के अंदर लोगों ने बहुत ज्यादा इंडिया को ब्रिटेन को हेल्प किया, इंडस्ट्रियलिस्ट्स ने, बड़े-बड़े जो इंडियन इंडस्ट्रियलिस्ट थे, जो इंडिजीनियस कंपनीज थी, उन्होंने भी ब्रिटेन को सपोर्ट किया और उनको ग्रोथ भी मिली उसके अंदर। और अब वो एज्यूम करेंगे कि यार हम इनकी मदद कर रहे हैं जब इनका मुश्किल समय चल रहा है, जब इन, ये लड़ाई लड़ रहे हैं तब हम इनकी मदद कर रहे हैं। तो जब लड़ाई खत्म हो जाएगी तो ये ऐसी पॉलिसी लेकर के आएंगे जो हमारी ग्रोथ के अंदर भी हेल्प करेगी, ठीक है। लेकिन अगर ऐसा नहीं होगा तो अल्टीमेटली वो लोग डबल विद्रोह करेंगे। दूसरी चीज क्या हुई, लेबर अनरेस्ट हो गया इंडिया के अंदर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के टाइम पर। क्यों? क्योंकि महंगाई बढ़ती जा रही थी। महंगाई क्यों बढ़ रही है? क्योंकि डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ रही है, ठीक है। ये इकोनॉमिक्स का एक सिंपल सा रूल है कि अगर सप्लाई और डिमांड मैच नहीं कर पाएंगे, डिमांड सप्लाई से बहुत ज्यादा है, तो डेफिनेटली प्राइसेस बढ़ेंगे। और क्योंकि लड़ाई चल रही है तो लड़ाई के टाइम पर डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ गई, तो प्राइसेस जो है वो ऊपर जा रहे हैं। लेकिन प्राइसेस से मैचिंग जो वर्कर की अर्निंग है या वर्कर की वेज है वो उतना ऊपर जा ही नहीं रही, तो अल्टीमेटली जो वर्कर है वो तो विद्रोह करेगा ही करेगा।
साथ ही साथ जो फर्स्ट फेज है उसके अंदर अब 1919 के अंदर और 1909 के अंदर आपने देखा कि पहले मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स आ गए, उसके बाद मॉन्टेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स आ गए। तो अल्टीमेटली इंडिया के अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट भी कंटिन्यूअसली चल रही है फर्स्ट फेज के अंदर। इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स का प्रोविजन आ गया सेंट्रल और प्रोविंशियल लेजिस्लेचर्स के अंदर। तो अल्टीमेटली अब ये जो लेब, लेबर की बात है या वर्कर्स की बात है, उसका मुद्दा उठाने के लिए हमारे लोग भी पहुंच गए, ठीक है, पार्लियामेंट के अंदर या जो सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली जिसको बोला जाता था तब, या प्रोविंशियल लेजिस्लेचर्स, वहां पर हमारे लोग पहुंच गए। अब ये लेकर के जाकर वहां पर अपने मुद्दों को रखेंगे। इंटरनेशनली भी हरकत चल रही थी, ILO की फॉर्मेशन हो गई 1919 के अंदर। अब इससे भी इंपैक्ट पड़ेगा, एक लेबर ऑर्गेनाइजेशन बन चुकी है इंडिया के अंदर। ट्रेड यूनियनिज्म का कंसेप्ट इंडिया के अंदर स्पीड पकड़ रहा है। हमारे यहाँ पर all India trade union congress भी बन गई 1920 के अंदर, इसका भी Industrial Relations के ऊपर पूरे का पूरा इंपैक्ट रहेगा। तो अल्टीमेटली देख रहे हो कि हर तरफ से फर्स्ट फेज के अंदर डेवलपमेंट चल रही है, चाहे वो नेशनली कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट है, लेबर अनरेस्ट होने की वजह से लेबर नाराज हो गई है, कांग्रेस जो है ट्रेड यूनियन आपका फॉर्म हो चुका है, इंटरनेशनली आपका ILO बन चुका है, ठीक है। अब फर्स्ट फेज के बाद फिर हम चलेंगे सेकंड फेज के ऊपर। सेकंड फेज जो है आपका इंडिपेंडेंस तक अब चलेगा। सेकंड फेज के अंदर क्या हुआ, जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में लेबर अनरेस्ट हुआ तो अल्टीमेटली अब सरकार ने देखा कि यार वर्किंग कंडीशंस इंप्रूव करनी पड़ेंगी, लोगों को कुछ ना कुछ Social Security बेनिफिट देने पड़ेंगे, नहीं तो ये नाराज हो जाएंगे। Social Security बेनिफिट जो आपको इन्फ्लेशन वगैरह से प्रोटेक्ट करे, ठीक है। अब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद सबसे बड़ा इंपैक्ट यही हुआ कि बहुत सारे कानून धीरे धीरे अब आएंगे आने वाले 20 सालों के अंदर, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद या सेकेंड वर्ल्ड वॉर से पहले पहले बहुत सारे कानून आएंगे ताकि ये वर्किंग कंडीशंस को इंप्रूव किया जाए। उनमें से एक कानून आएगा ट्रेड डिस्प्यूट एक्ट 1929 का। ट्रेड डिस्प्यूट एक्ट मेनली क्या कह रहा था कि कैसे हम पीसफुली डिस्प्यूट को सेटल कर सकते हैं, वर्कर और एम्प्लॉय के बीच, एम्प्लॉयर के बीच में कैसे हम पीसफुली डिस्प्यूट को सेटल कर सकते हैं, वो यहां पर बात हो जाएगी, ठीक है। फिर अंग्रेज सरकार ने कहा कि चलो एक रॉयल कमीशन ऑन लेबर भी बना देते हैं। ये घड़ी घड़ी कोई ना कोई कमीशन बना देते थे, कोई भी चीज होती थी। आज के हमारे यहाँ पर इंडिया में भी देखते हो ना, हर दो मिनट में कोई एक कमेटी सरकार बना देती है, चलो इसके लिए कमेटी बनाओ, इसके लिए कमेटी बनाओ, इसके लिए कमेटी बनाओ। तो ये हमने वहीं से सीखा है। तो रॉयल कमीशन ऑन लेबर बना, इसने पूरा एक सर्वे किया कि क्या प्रॉब्लम्स हैं लेबर की इंडिया में, क्या वर्किंग कंडीशंस है, हेल्थ सेफ्टी और वेलफेयर से रिलेटेड क्या मेजर्स फॉलो किए जाते हैं, और इसने फिर रिकमेंडेशंस दिए जो आने वाले समय में जो पॉलिसीज बनेंगी उसके अंदर काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, ठीक है। उसके बाद जी दूसरा विश्व युद्ध शुरू हो गया। अब फिर मैंने आपको कहा ना, जब भी लड़ाई छिड़ेगी तो इंपैक्ट उसका आपको लेबर की फील्ड में दिखेगा ही दिखेगा, कि, क्योंकि सरकार को जरूरत हो जाती है उस टाइम पर कि भाई काम नहीं रुकना चाहिए। अगर लेबर अनरेस्ट हो गया और लॉकआउट हो गए, स्ट्राइक्स हो गई, तो उसमें युद्ध के अंदर वो देश हार सकता है या वो सरकार हार सक-, हार सकती है, क्योंकि उसके पास उसके रिसोर्सेज ही नहीं रहेंगे, प्रोडक्शन मैक्सिमाइज करनी है। तो सरकार ने कहा कि यार अब देखो, हम सिर्फ और सिर्फ एम्प्लॉयर्स के भरोसे बात नहीं छोड़ सकते कि वो वर्कर्स को खुश रखें, हमें वर्कर्स को खुश रखना पड़ेगा और इसीलिए हमको वाइड पावर्स की जरूरत है। हम उनका कंडीशन ऑफ वर्क रेगुलेट करेंगे, हम ये देखेंगे कि इंडस्ट्रियल वर्कर्स का जो वेलफेयर है उसका ध्यान रखा जा रहा है। तो दो एक्शन सरकार यहां पर मेनली लेगी। एक तो सरकार ने बोला कि Industrial Relations को कानून रेगुलेट करेगा, सरकार रेगुलेट करेगी, उसके लिए सरकार ने डिफेंस ऑफ इंडिया रूल्स बना दिए, ठीक है। दूसरा इन्होंने क्या कहा कि एक ना कॉमन फोरम बनाएंगे जहां पर वर्कर, लेबर, अ, वर्कर्स, एम्प्लॉयर और सरकार तीनों एक टेबल के ऊपर बैठेंगे, लेबर पॉलिसी के लिए काम करेंगे ताकि तीनों के इंटरेस्ट को ध्यान रखा जा सके। इसीलिए एक ट्राइपार्टाइट कंसल्टेटिव सिस्टम बना दिया जहां पर वर्कर के रिप्रेजेंटेटिव भी हैं, एम्प्लॉयर के रिप्रेजेंटेटिव भी हैं और सरकार के रिप्रेजेंटेटिव भी हैं, ठीक है जी। तो ये काम करेंगे। ये ट्राइपार्टाइटिव, अ, कंसल्टेटिव सिस्टम, इसको सबसे पहले recommend royal commission of labour ने किया था, जो आपका 1931 में जिसने रिपोर्ट दी थी, जाकर के अब सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पर 1942 में ये, अ, अल्टीमेटली सक्सेसफुल हुआ। एंड पहली लेबर कॉन्फ्रेंस कंडक्ट की गई, इस ट्राइपार्टाइट लेबर कॉन्फ्रेंस कंडक्ट की गई हिंदुस्तान में, नई दिल्ली में, और ये की गई थी 1942 में बी आर अंबेडकर की चेयरमैनशिप में। डायरेक्टली पेपर के अंदर क्वेश्चन पूछ लेगा, एमसीक्यू, डायरेक्ट एमसीक्यू है ये, इसको घुमा करके कान पकड़ करके भी नहीं पूछेगा। जैसे नेशनल लेवल के ऊपर ये कॉन्फ्रेंसेस कंडक्ट की गई, वैसे ही स्टेट के अंदर स्टेट लेबर एडवाइजरी बोर्ड्स बनाए गए ताकि लेबर मैटर्स के ऊपर स्टेट लेवल पे कंसल्टेशन कंडक्ट की जा सके। फाइनली आ जाता है आपका थर्ड फेज, जो पोस्ट इंडिपेंडेंस एरा है। इंडिपेंडेंस के बाद सबसे पहले तो हमने एक इंडस्ट्रियल ट्रूस रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया 1947 में, ये एक ट्राइपार्टाइट कॉन्फ्रेंस में इसको अडॉप्ट किया गया। इसके अंदर बेसिकली, अ, एम्प्लॉयर्स के और एम्प्लॉइज के और सरकार के रिप्रेजेंटेटिव थे, और ये डिसाइड हुआ कि म्यूचुअल इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट किया जाएगा, ठीक है, म्यूचुअल डिस्कशन के साथ प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया जाए। काम रोकने से, स्ट्राइक्स, लॉकआउट्स, स्लो वर्किंग, इन सबसे कुछ नहीं होगा। अल्टीमेटली आपको काम में इंप्रूवमेंट लेकर के आनी है और बैठ करके अपने मुद्दों को डिस्कस करना है। ये थर्ड फेज के अंदर डिस्कस हुआ। स्टेट इंटरवेंशन को जस्टिफाई किया गया इसके अंदर कि यार अगर सरकार कुछ इंटरवीन करती है तो जस्टिफाइड है। इंडिपेंडेंस के अगर आप देखते हो ना, इमीडिएटली बाद यही हुआ कि सरकार अगर इंटरवीन करती है जस्टिफाइड है, क्योंकि वो इंडस्ट्रियल अनरेस्ट को रोकने में हेल्प करेगा, जो एक न्यूली इंडिपेंडेंट कंट्री जिसको अभी अभी आजादी मिली है उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन इससे हुआ क्या, जब सरकार की ओवर इन्वॉल्वमेंट थी, कानून थे, तो अल्टीमेटली एक स्पिरिट ऑफ लिटिगेशन बढ़ गया। कोई भी छोटी सी बात है चलो कोर्ट, चलो कोर्ट, और धीरे-धीरे बर्डन बढ़ता गया और जो लीगल प्रोसेस है वो इतना फास्ट था नहीं अल्टीमेटली कि ये सारे लिटिगेशंस को टाइमली और एडिक्वेटली रिजॉल्व कर सके, जिसकी वजह से एक वाइड स्प्रेड डिससेटिस्फैक्शन जो है वो स्प्रेड आउट होना शुरू हो गया, जिसको डील किया जाएगा अब कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट्स के साथ और 5 ईयर प्लान्स के अंदर, जिसको हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तो ये थे हमारे तीन फेजेस जो मॉडर्न इंडिया के हम, अ, बेसिकली, जिसमें हमने देखा nineteen century to first world war, first world war to independence and then immediately after independence का क्या मैकेनिज्म रहा। क्वेश्चंस इसके अंदर बहुत सारे बन सकते हैं। रॉयल कमीशन ऑन लेबर कब आया, ठीक है, उसके बाद जो आपका, अ, सेकंड फेज के अंदर, अ, इंडस्ट्रियल ट्रूस रेवोल्यूशन कब अडॉप्ट हुआ, ठीक है, उसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है जो chairmanship of B R Ambedkar वाला क्वेश्चन है। तो मल्टीपल क्वेश्चन बन सकते हैं, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन भी बन सकते हैं। अगर आप UPSC apfc का पेपर देखोगे या UPSC EPFO का पेपर देखोगे एओईओ का, तो इस टाइप के क्वेश्चंस वो अक्सर पूछता है। ऑलराइट, तो अभी इस लेक्चर के लिए तो हमें दोस्तों इतना ही करना है। आई होप आप लोगों को मजा आया होगा एंड कोई भी दिक्कत हो तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं कि सर ये दिक्कत लग रही है लेक्चर के अंदर या ये चीज को आप ठीक करो, ठीक है। एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर सकते हो अगर आपको ऐसा लगे कि अब वो आपको हेल्पफुल रहेगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। एंड कोई भी दिक्कत हो व्हाट्सएप कर सकते हो या मेल कर सकते हो। तो इसके बाद दोस्तों हम मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। Till then take care, all the best and bye bye.